कहानी लग रहा है जैसे किसी मूवी का क्लाइमेक्स खत्म हो रहा हूँ फिल्म की वो आखरी सफें जिसमें एक परिंदा अपनी चडिया को ढूंता हुआ सफर पे निकलता है और जाता है उस काली पहाड़ी के पीछे जैसा उस खत्में जिक्र था गुमनाम रास्तों से होता हुआ हावाव से पूछते भरी फिक्री के साथ कि उसकी चडिया कैसी होगी क्या उसने भोर से कुछ खाया होगा या नहीं कहीं चील की नेजर तो नहीं पढ़ गई होगी उस पर दरसल इस फिल्म का क्लाइमेक्स तो है पर कहानी फिल्म के साथ खत्म नहीं होती ये कहानी लंबी है और थोड़ी मुश्किल भी जो सिर्फ एक कलम और कुछ बूंद स्याही पर टिकी है आज भी परिंदा अपनी चडिया को खोजने निकलता है उसी गुमनाम रास्ते पर जहां कभी चडिया की खुश्बू महकती थी उस खत के लफजों में अब भी कुछ जान बाकी रह गई है कि वो रोज उसे ढूनने को कहते हैं और वो बेहचक नफाजत से उसकी तलाश में निकलता है शुक्रिया